हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। समाकलन में आज नए क्वेश्चन लेकर आया हूं। इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था स्टूडेंट, जिसमें इंपॉर्टेंट फार्मूले बताया था। आशा और उम्मीद है कि उनको आप लोग तैयार कर लिए होंगे और उन्हीं फार्मूलों के आधार पर आज कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे। चलिए आज का पहला क्वेश्चन है d x upon under root nine minus twenty five x square का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर स्टूडेंट आपको समाकलन करना है। अब इसको आपको फार्मूले के फॉर्मेट में सेट करना है। तो चलिए हल करते हैं। हल में इसको अपन माना मानते हैं I equal, इसको I equal मानते हैं स्टूडेंट। I equal कितना हो जाएगा d x upon under root nine minus twenty five x square. इसको अपन इतना मान लिया। यहाँ पर student a square minus x square के फॉर्मेट में इसको सेट करना है। तो एक काम करते हैं, इन दोनों में से 25 कॉमन लेंगे और जब 25 कॉमन लेंगे स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, तो जब अंडर रूट के बाहर कॉमन आएगा, जब 25 अंडर रूट के बाहर आएगा तो 5 हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर 25 तो है नहीं, तो नौ बट्टी पच्चीस कर देंगे माइनस एक्स स्क्वायर कर देंगे। ये हो गया इतना कंप्लीट। अब स्टूडेंट एक बटे पाँच है उसको बाहर ले आओ, डी एक्स है तो डी एक्स रहने दो। यहाँ पर हम अंडर रूट के अंदर इसको तीन बटे पाँच का वर्ग कर सकते हैं और माइनस एक्स स्क्वायर कर सकते हैं। इतना हो गया। अब एक फार्मूला यहाँ पर लगेगा, वो कौन सा फार्मूला? तो यहाँ पर स्टूडेंट मैं आपको फार्मूला बता देता हूँ कि d x upon under root a square minus x square का फार्मूला होता है sine inverse x upon a. ये फार्मूला होगा, होगा आपका जो यहाँ पर प्रयोग होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा एक बटे पाँच तो पहले से है, इसका हो जाएगा sine inverse x upon a, a का मान है तीन बटे पाँच, पाँच ऊपर चला जाएगा प्लस सी समाकलन नियतांक है स्टूडेंट, पाँच ऊपर जाएगा तो एक बटे पाँच साइन इनवर्स पाँच एक्स बटे तीन प्लस सी, यही आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो फार्मूला यदि तैयार है तो आप आसानी से क्वेश्चन कर लोगे, कोई भी कठिन क्वेश्चन नहीं लगेगा। ठीक है, इसी प्रकार एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं। ये क्वेश्चन है समाकलन dx upon under root student, यहां पर मैं मान के चलता हूं, मान लीजिए एक शॉर्ट एंड स्वीट क्वेश्चन देता हूं आपको, एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस है। ठीक है, आपको इसका क्या निकालना है, मान निकालना है। क्या निकालना है, मान निकालिए। देखिए फॉर्मेट केवल सूत्र पे सेट करना है और सीधे इसका हल करना है। ठीक है, तो चलिए हल करते हैं। इसको I equal मान के चलते हैं। I equal कितना student, d x upon under root x square minus twenty five. इसको यदि सेट कर दिया जाए तो d x upon student x square minus पाँच का स्क्वायर हो गया। अब एक फार्मूला यहाँ पर आपको तैयार करना है, मैं आपको बता देता हूँ।
D x upon under root x square minus a square, इसका फार्मूला होता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा लॉन्ग है तो नीचे लिख देता हूँ स्टूडेंट, इसका फार्मूला होता है लॉग, ठीक, फिर स्टूडेंट यहाँ पर आपको लिखना है x plus under root x square minus a square, फिर बीच में होता है यहाँ पर आपका हो जाएगा, हाँ इतना, हाँ इतना ही होता है स्टूडेंट, इतना ही होता है, ठीक है। तो लॉग हो गया x plus under root x square minus a square. अब ये फार्मूले थोड़े से टफ होते हैं, इनको मैंने आपको समझाया कि इनको बार बार प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको, आपको लिख लेना है। तो यहाँ पर देखिएगा डायरेक्ट आंसर लिखूंगा तो कितना होता है लॉग, तो लॉग कर दूंगा, ठीक है। फिर कोष्टक में स्टूडेंट एक्स तो एक्स कर दूंगा, अंडर रूट एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर, और ए स्क्वायर मतलब पाँच तो पचम पच्चीस, ठीक है। ये हो गया प्लस सी समाकलन, ये आपका आंसर हो गया, इसका ये आपका आंसर हो गया। तो ये फार्मूला है आपका कि समाकलन d x upon under root x square minus a square का समाकलन होता है log x plus under root x square minus a square. तो ये जो फार्मूले हैं वो आपसे भी तैयार हैं तो आप आसानी से इस टाइप के क्वेश्चन कर पाओगे और आगे आपको इसी टाइप क्वेश्चन मिलेंगे और मज़ेदार मिलेंगे। तो पहले छोटे-छोटे क्वेश्चन करते चलते हैं, फिर जो भी क्वेश्चन टफ आएंगे उनको भी करते चलेंगे। तो देखिए अगला क्वेश्चन, ये भी थोड़ा सा छोटा है, डी एक्स अपान है एक्स स्क्वायर माइनस सोलह। तो हल करते हैं स्टूडेंट, हल करते समय एक चीज़ आपको मैंने कहा इंटीग्रेशन बराबर मान लो, इसको मानेंगे अपन d x upon x square minus sixteen, है ना। अब इसको स्टूडेंट बस कुछ भी नहीं करना है, फॉर्मेट में सेट करना है। यदि आपको फार्मूला पता है तभी तो फॉर्मेट बन पाएगा। तो ये चार का वर्ग होगा, कुछ नहीं किया मैंने, चार का वर्ग सोलह होता तो अरेंज कर दिया। अब मैं यदि आपसे एक फार्मूला यहाँ पर बोलूँ कि आप बताओ कि वन अपान समाकलन x square minus a square, ये एक्स स्क्वायर है, डी एक्स का आप मान बताओ, तो आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट इसका फार्मूला होता है one upon two a log x minus a upon x plus a. मैं फार्मूला इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि यदि फार्मूला आपसे बनेगा तभी तो आप सॉल्व कर पाओगे। तो आई बराबर वन अपान टू ए, ए का मान यहाँ पर चार है तो चार रख दो, लॉग एक्स माइनस ए यानी एक्स माइनस चार और एक्स प्लस ए यानी एक्स प्लस चार प्लस सी समाकलन नियतांक है। अब इसको आंसर लिख दो, चार दूनी आठ, लॉग हो गया। इसको चाहे स्टूडेंट यही रहने दो, एक्स माइनस चार और एक्स प्लस चार प्लस सी, जहां सी क्या है, समाकलन नियतांक है। तो ये हो गया आपके क्वेश्चन। अब मेरे, मेरे गले में तो हल्का सा खराश रहता है, आज टाइम आजकल जो वीडियो आते हैं थोड़े से धीरे बोलता हूँ और गले में खराश, कारण ये है स्टूडेंट कि ऑफलाइन जो कोचिंग है उसके वजह से थोड़ा सा थकावट हो जाता है और गले में थोड़ा सा खराश आ जाता है। इसलिए मैं आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ कि शुद्ध जो साउंड यदि नहीं आता हो, कभी-कभी शब्दों में रुकावट आ जाती है, तो आशा और उम्मीद है कि आप लोग मुझे माफ़ करोगे। तो ऐसे ही पढ़ते रहो मेरे भाई, मैं कोशिश करता हूँ कि आपको समझाने की पूरी तरह से आप समझ जाओ। तो चलिए फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन।
क्वेश्चन देखिए, d x upon under root one minus e की पावर टू एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो हल कर रहे हैं, इसको अपन I equal मानते हैं, कितना है d x upon under root one minus e की पावर टू एक्स। मैंने हमेशा समाकलन या अवकलन में बताया था, समाकलन में यदि नीचे e के पावर x है, e के फॉर्मेट में एक्सपोनेंशियल फंक्शन है तो ऊपर भी होना चाहिए, अन्यथा आप नहीं लगा पाओगे, क्योंकि इसे आप t मानोगे तो ऊपर हटने ही वाला नहीं है। इसलिए स्टूडेंट यहाँ पर मैं आपको इसको कॉमन लेकर बताऊंगा कि यहाँ पर dx रहने दीजिए, अंडर रूट यहाँ से मैं e की पावर x कॉमन लूंगा, तो जब e के पावर x का वर्ग रहेगा तब तो कॉमन आएगा, लेकिन यहाँ पर नहीं है तो यहाँ से बाहर आ ही नहीं सकता। E की पावर टू एक्स और माइनस वन। ध्यान देना यहाँ पर, यहाँ पर स्टूडेंट e के पावर टू एक्स मैंने कॉमन लिया तब e के पावर x बाहर आया, क्योंकि अंदर जब वर्ग रहता है तब वो सिंगल आकर बाहर आ जाता है। तो e के पावर टू एक्स यहाँ से बाहर ले लिया, यहाँ से, तो यहाँ बचा एक। जब e के पावर टू एक्स बाहर लिया तो वर्ग से वर्गमूल हटा है ना, तो यहाँ पर e के पावर x आया। अब कहो कि यहाँ कैसे आया, तो यहाँ पर नहीं था इसलिए अपन ने डिवाइड कर दिया। जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कट जाएगा और एक आएगा। ठीक, चलिए अब इसको ऊपर ले जाइए, तो i बराबर ये जब ऊपर जाएगा e power minus x d x आएगा, और इसके नीचे भी स्टूडेंट यहाँ पर ऊपर जाएगा तो e power minus two x और माइनस वन हो जाएगा। इसको यदि अरेंज करें तो समाकलन e power minus x d x रहने दीजिए, नीचे स्टूडेंट यहाँ पर करेंगे e पावर माइनस एक्स का वर्ग माइनस वन, जी हाँ सेट हो गया। अब इसको t मानेंगे, e पावर माइनस एक्स को t रखने पर अब x के सापेक्ष अवकलन करेंगे d upon d x e power minus x और इधर हो जाएगा d t upon d x. ठीक, चलिए आगे देखें, e पावर माइनस एक्स का e पावर माइनस एक्स और माइनस सामने आ गया और d t upon d x हो गया। स्टूडेंट इसके आगे फार्मेट में यदि इसको इधर ले जाऊं माइनस एक power minus x d x बराबर डी टी, या कि इसको ऐसा कर दूं e power minus x d x बराबर माइनस डी टी। जी हाँ, देखिए तो जरा e power minus x d x की जगह डी टी लिख सकता हूं मैं, लेकिन माइनस है तो कोई दिक्कत नहीं, माइनस सामने ले लेता हूं, ऊपर कर देता हूं डी टी और नीचे स्टूडेंट इसको मैंने माना टी, तो टी स्क्वायर माइनस वन। अब यहाँ पर कौन सा फार्मूला लगेगा, तो यहाँ पर लगेगा एक फार्मूला कि समाकलन d x upon under root, यहाँ पर स्टूडेंट एक स्क्वायर कर सकता हूँ, x square minus a square. इसके पहले मैंने एक फार्मूला बताया था कि हो जाएगा लॉग, ठीक है, फिर x plus under root X square minus A square. ये आपका फार्मूला है, ये आपका फार्मूला है। फार्मूला क्यों बता रहा हूं, फार्मूले बताने का कारण क्या है, क्योंकि जितने बार आप फार्मूला देखोगे, जितने बार आप फार्मूला पढ़ोगे, जितने बार उस फार्मूले के क्वेश्चन को लगाओगे, उतना ही अच्छे से फार्मूला आपको तैयार हो जाएगा। तो यहां पर चलिए माइनस रहने दीजिए, लॉग है, टी है तो टी हो जाएगा, प्लस है तो प्लस, स्टूडेंट अंडर रूट हो जाएगा, T square minus A square एक एक कम एक ही होगा। अब टी का मान रख दो और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Log e power minus x plus under root e power minus two x हो जाएगा, वर्ग है तो माइनस वन प्लस सी, जहां सी क्या है, समाकलन नियतांक है, और ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट। ठीक है, तो ये हो गया अगला क्वेश्चन। थोड़ा सा इसमें मज़ेदार, थोड़ा सा फार्मूला भी लगा और इंटरेस्टेड क्वेश्चन भी था, क्योंकि जिसमें लॉजिक लगता है तो थोड़ा उसमें लगाने में मज़ा लगा रहता है, क्योंकि क्वेश्चन में यदि दिमाग ना लगाए तो फिर उसमें मज़ा ही क्या है। डायरेक्ट फार्मूला रखने में तो कोई भी रख सकता है, थोड़ा नॉलेजेबल क्वेश्चन होना चाहिए, थोड़ा सा लॉजिकल होना चाहिए और उसमें माइंड लगे, तब थोड़ा सा मज़ा आता है। तो इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखिए, जो कि थोड़ा सा लॉजिकल है। आपके पास क्वेश्चन दे के रखा है, हल करना है तो i बराबर मान के चलते हैं एक्स स्क्वायर अपान एक्स की पावर सिक्स प्लस यहाँ पर ए स्क्वायर है। अच्छा, क्वेश्चन में भी एक पावर सिक्स है, ध्यान दीजिएगा, एक पावर सिक्स डी एक्स। इसको मैं अरेंज कर रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा ना, अरेंज कैसे करूँगा। एक्स स्क्वायर बटे इसको एक्स क्यूब का वर्ग कर सकता हूँ, यहाँ भी ए क्यूब का वर्ग कर सकता हूँ, जी हाँ कर सकता हूँ। ये हो गया डी एक्स हो गया, इतना हो गया कंप्लीट। अब यहाँ पर एक्स क्यूब को टी मानेंगे तो एक्स स्क्वायर आसानी से हट जाएगा, तो एक्स क्यूब बराबर टी रखने पर, एक्स क्यूब बराबर क्या रखने पर, टी रखने पर, तो student d upon d x हो गया, एक्स क्यूब हो गया, और इधर हो गया d t upon d x हो गया। एक्स क्यूब का जब अवकलन होगा तो तीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा और d t upon d x हो जाएगा। यहाँ पर एक्स स्क्वायर है ना, तो एक्स स्क्वायर बचा लो, एक्स स्क्वायर डी एक्स एक बटे तीन डी टी हो जाएगा, एक बटे तीन डी टी। देख सकते हो भैया, एक्स स्क्वायर डी एक्स की जगह रखेंगे एक बटे तीन डी टी। तो चलिए हल कर देते हैं। आई बराबर एक बटे तीन कांस्टेंट उसे बाहर ले लो और डी टी कर दो, नीचे का एक्स क्यूब को अपन टी करेंगे तो टी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस स्टूडेंट ए क्यूब का वर्ग, मतलब ये ए है, अब इसका फार्मूला होता है, किसका फार्मूला, कि x square plus a square का फार्मूला क्या होता है, तो टेन इनवर्स के रूप में होता है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि चूंकि समाकलन one upon x square a square d x बराबर होता है one upon a tan inverse x upon a, ठीक है। तो ये हो गया फार्मूला। इसी फार्मूले पर वैल्यू पुट कर दो तो देखिएगा ए का मान ए क्यूब है तो एक बटे a cube tan inverse x का मान टी है तो टी बटे ए है, ए का मान है a cube plus c, c समाकलन नियतांक है, फिर टी का वैल्यू पुट कर दो एक बटे तीन a cube tan inverse t का मान कितना भैया, तो एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब बटे ए क्यूब प्लस सी, यही आपका आंसर हो गया। तो फार्मूला तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर टेन इनवर्स के फॉर्मेट का फार्मूला यूज हुआ, ठीक है। तो आशा और उम्मीद है स्टूडेंट कि इस प्रकार क्वेश्चन आप लोगों से बन जाएगा। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन देख लीजिए, कितना है d x upon x under root log x का वर्ग प्लस टेन है। स्टूडेंट इसका मान निकालना है, हमको यहाँ पर ध्यान ये देना है कि किसको टी माने कि क्या हट जाए, ठीक है। तो सबसे पहले यदि मैं यहाँ पर लॉग एक्स को टी मानता हूँ तो एक बटे एक्स डी एक्स हटेगा, ठीक। तो पहले हल करेंगे, हल में इसको मान के चलेंगे, माना आई बराबर, आई बराबर कितना, ध्यान दीजिएगा एक बार पुनः अच्छे से देखिएगा, डी एक्स है, नीचे एक्स है, फिर अंडर रूट है, लॉग एक्स का वर्ग है मेरे भाइयों, ठीक है, प्लस टेन है, इतना है। अब अपन क्या करेंगे कि लॉग एक्स को टी रखेंगे, लॉग एक्स को टी के बराबर रखने पर, इसके बराबर टी के बराबर रखने पर, तो कितना हो जाएगा स्टूडेंट, लॉग एक्स का एक बटे एक्स हो जाएगा, समा अवकलन करेंगे इधर d t upon d x, तो लॉग एक्स का कितना हो जाएगा एक बटे एक्स, एक बटे एक्स बराबर d t upon d x हो गया। जी हाँ, यदि स्टूडेंट यहाँ पर देखा जाए तो एक बटे एक्स यहाँ पर है क्या, जी हाँ, तो एक बटे एक्स डी एक्स कर दो बराबर डी टी कर दो, यानी एक बटे एक्स डी एक्स के जगह डी टी हम लिख सकते हैं। तो I equal हो जाएगा समाकलन d t upon under root t square plus ten. अच्छा, अब ये आपका a x square plus a square तो अरेंज है नहीं, इसको अपन अरेंज करेंगे तो क्या कर दें, आई बराबर कितना हो जाएगा d t upon under root t square plus root ten का वर्ग, रूट टेन का वर्ग हो गया। अब ये हो गया x square plus a square. अब एक फार्मूला आपको बताया था मैंने इसका कि Under root x square plus a square का क्या होता है, तो स्टूडेंट होता है, यहाँ पर डायरेक्ट लगा रहा हूँ, लॉग कितना होता है, लॉग यहाँ प्लस है तो प्लस रहेगा, बस हो गया। लॉग टी है तो t plus under root t square plus a square, जब इसका वर्ग करोगे दस ही आएगा, है ना, प्लस सी, जहाँ सी समाकलन नियतांक है। यदि यहीं पे माइनस होता, यदि यहीं पे माइनस होता तो इसका फार्मूला अलग लग जाता, लेकिन यहाँ पे प्लस है तो प्लस का फार्मूला यही लगता है। ठीक है स्टूडेंट, तो ये क्वेश्चन आपसे बन गया होगा। अब मैं कुछ क्वेश्चन आपको दे देता हूँ होमवर्क, जो इसी प्रकार के क्वेश्चन है। फटाफट फार्मूला आपको वहाँ पे सेट करना रहेगा, जिसको कि आपको लगाना है, होमवर्क के तौर पे दे रहा हूँ, और आपको लगाने के बाद कमेंट में बताना है कि क्वेश्चन बने कि नहीं। क्वेश्चन है आपके लिए, पहला क्वेश्चन है d x upon four minus nine x square, यहाँ पर नाइन कॉमन लोगे, ध्यान रखना, तो चार बटे नौ हो जाएगा, फिर दो बटे तीन का स्क्वायर हो जाएगा, यानी ए का मान दो बटे तीन स्क्वायर हो जाएगा, फिर फॉर्मेट में सेट कर देना। दूसरा है स्टूडेंट समाकलन d x upon under root नौ प्लस चार एक्स स्क्वायर, यहाँ से चार का मान लोगे तो यहाँ नौ बटे चार हो जाएगा और तीन बटे दो बाहर आएगा। ये चीजें आपको करना है। तो ये दो क्वेश्चन आपका होमवर्क है, दो क्वेश्चन आपका होमवर्क है। और यदि कोई क्वेश्चन इजी तौर पे हो तो आप लोग लगा लेना स्टूडेंट। जैसे मैं एक आपको दे रहा हूँ एक क्वेश्चन सिंपल तरीके से, यहाँ पे ऊपर कॉस एक्स है, ये जो छोटे क्वेश्चन है यार उनको दे रहा हूँ, four minus sine square x d x का मान, ये तीन क्वेश्चन, अब तीन ही क्वेश्चन आप करना। अब यहाँ पर मैं हिंट भी बता देता हूँ, साइन को टी मानोगे तो कॉस हटेगा, तो एक बटे a square minus x square का सूत्र लग जाएगा, ठीक है ना। किसका सूत्र लगेगा, एक बटे a square minus x square का, वो भी किसका लगेगा, साइन इनवर्स एक्स का ही फॉर्मेट का फार्मूला लगेगा। तो इस प्रकार से आज का वीडियो यहाँ पे समाप्त होता है। लेकिन स्टूडेंट यदि मैथ आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट में बताया करो कि कैसा लग रहा है। प्लेलिस्ट में आप जाकर के पूरी पढ़ाई भी कर सकते हो। यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में स्टूडेंट, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।